बच्चों हमने परावर्तन के नियमों के बारे में पढ़ा है परावर्तन के नियम समतल सता पर जिस प्रकार लागू होते हैं बिल्कुल उसी प्रकार गोली सता पर भी लागू होते हैं हमने अभी देखा कि गोली सता दो प्रकार की होती है एक अवतल दरपन और दूसरा उतल दरपन साथ ही जो गोली सता है उस गोली सता पर जब कोई करण आपतित होती है तो यदि हमें आपतन कोण पता हो तो हम परावतन कोण भी ग्याद कर सकते हैं लेकिन आपतन कोन को ग्याद करने के लिए हमें अभिलम के आवशक्ता होती है, तो गोली सता पर जो अभिलम है वो किस प्रकार का होता है, ये जानने के लिए, साथ ही अवतल दर्पन और उत्तल दर्पन पर जब प्रकाश की केरण आपतित होती हैं, तो परावर्तन के साथ वो किस प्रकार गमन करती है इन सभी बातों को समझने के लिए चली हमें क्रिया कलाब करते हैं मैं क्रिया कलाब के लिए देखिए यह मेरे पास एक है रबर की बॉर और उसको हमने ऐसे एक अनुपरस्त काट से हमने इसे ये काट दिया है ठीक है अब आप देखेंगे कि यहां हमें दो प्रकार क्या उपरी सता एक दिखाई दे रही है और एक ये अंद्रूनी सता है ये जो उपरी सता है ये ध्यान से देखिए ये कि इस प्रकार की दिखाई दे रही है आप देख पा रहे हैं हमने इस सत्ह पर जो उपरी सत्ह हमने ली है जो उत्तल दर्पन की तरह दिखाई दे रही है उसमें ये ओल्पिन लगा दी है और यही प्रक्रिया देखिए ये एक सीध में लगी हुई है ठीक है और यही प्रक्रिया हमने इस अंद्रूनी सत्ह याने की अव परतन के बाद परावर्तित होती हुई यह देखिए यह किस तरह के दिखाई दे रही है यह जो हमारा उत्तल दरपन रुमा जो यहां पर आपको सत्था दिख रही है इसमें प्रकाश की किरन परावर्तन के पश्चात देखिए बहुत ध्यान से अगर हम इसे देखें तो यह जो दिशा है यह बिल्कुल ऐसे फैलती हुई दिखाई दे रही है याने कि उत्तल दरपन पर प्रकाश की किरन परावर्तन के पश्चात अभी सरित होती है याने कि फैलती है और यदि हम इसमें अव्तल दरपन नुमा इस सत्था पर देखें तो आप ध्यान से देखेंगे कि यह जो ओल्पिन है यह किसी एक बिंदू की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है याने कि यह अपसरित हो रहे हैं और साथ ही यह जिस बिंदू पर जाकर मिलेंगी वो इस वकरी सत्था के लिए केंद्र बिंदू उसे हम वकरता केंद्र कहते हैं वो कहलाएगा और से गोली सत्था के बिंदू को मिलाने वाली रेखाए हैं यही अभिलंब हैं तो हमने देखा कि गोली सत्था पर अभिलंब किस प्रकार के होते हैं साथ ही उत्तल दरपन पर जब प्रकाश की किरणे आपतित होती हैं तो परावर्तन के परश्यात अभिसरित होती हैं और तो अपसरीत होती है